Hello students, snprofessionalclasses से मैं हेमंत गुप्ता आज आपके लिए लेके आया हूँ Economic Law का फोर्थ लेक्चर। आज के इस लेक्चर में स्टूडेंट, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मुख्य रूप से जो क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे वो हैं फेरा फेमा एक्ट से संबंधित होंगे, फैक्ट्री एक्ट से संबंधित होंगे और लेक्चर थर्ड का जो मेन टॉपिक था जीआई टैग, उससे संबंधित जो क्वेश्चन रह गए थे उनको सबसे पहले डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is not matched correctly. हमारे को स्टूडेंट्स ये जो चार जीआई टैग से संबंधित दिए गए हैं और ये पहचान कर बताना है कि कौन सा जीआई टैग इसमें गलत मैच हुआ हुआ है, है ना। तो फर्स्ट ऑप्शन है चकहाओ ब्लैक राइस मणिपुर, बंदर लड्डू आंध्र प्रदेश, अरनमुला कन्नडी आंध्र प्रदेश और बर्धमान सीताभोग वेस्ट बंगाल। तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी अरनमुला कन्नडी। ये आंध्र प्रदेश से संबंधित नहीं है, ये केरला से संबंधित है और ये मुख्य रूप से एक शीशा है, हैंडीक्राफ्ट शीशा है जो कि केरला में बनाया गया था। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों है कि आप अक्सर फर्स्ट इंफॉर्मेशन को तो याद रखते हो, सेकंड को नहीं याद रखते। पिछले वीडियो में हमने फर्स्ट जीआई टैग के बारे में बात करी थी और स्टूडेंट्स जैसे कि आपको पता है कि जो फर्स्ट जीआई टैग दिया गया था वो दार्जिलिंग टी को दिया गया था। अब आपके लिए होमवर्क के रूप में क्या है कि आपको होमवर्क में ये बताना है कि दार्जिलिंग टी को जीआई टैग कब दिया गया था। आपको ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है students, first factory act was enacted in. हमारे को बताना कि पहला कारखाना अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित किया गया था। ऑप्शन दिए हैं ए, बी, सी और डी। तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ इक्यासी। जो फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट एनेक्टेड हुआ था वो अठारह सौ इक्यासी में हुआ था और वर्तमान में जो फैक्ट्री एक्ट है वो आपका उन्नीस सौ फैक्ट्री एक्ट उन्नीस सौ अड़तालीस है, जो कि एक अप्रैल उन्नीस सौ उनचास से लागू हुआ था संपूर्ण भारत में, जम्मू और कश्मीर को छोड़ते हुए, लेकिन सन उन्नीस सौ सत्तर से ये जम्मू एंड कश्मीर में भी लागू हो गया। इस फैक्ट्री एक्ट के अंतर्गत कुल ग्यारह अध्याय हैं और मुख्य रूप से एक सौ बीस धाराएं हैं, सेक्शंस हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the time limit of the GI tag. हमारे को ये बताना है कि जीआई टैग जो दिया जाता है उसकी टाइम लिमिट क्या है। हालांकि उस टाइम लिमिट के बाद उसको एक्सटेंड किया जा सकता है अप्लाई करने के बाद। तो सबसे पहले बताना है कि ये कितने समय के लिए दिया जाता है। तो स्टूडेंट्स ऑप्शन है 10 साल, 20 साल, 50 साल या अनलिमिटेड टाइम के लिए। तो स्टूडेंट्स ये ध्यान रखेंगे जो आपका जीआई टैग मिलता है वो 10 साल के लिए मिलता है और 10 साल के बाद इसको दोबारा से रिन्यू किया जा सकता है। चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन कर्मचारी सुरक्षा और स्वास्थ्य से जुड़ा नहीं। हमारे को बताना है which of the following is not connected with employee safety and health. Option A factory act 1948, option B mines act 1952, option C payment of bonus act 1965 या option D dock workers safety health and welfare act 1986। तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का आंसर जानने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि इसी प्रकार के बढ़िया बढ़िया अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम प्राप्त होते रहे। और साथ ही साथ जितना ज़्यादा हो सके आप इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ जरूर शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो का बेनिफिट ले सके। तो चलिए स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का आंसर जानते हैं कि हमारे को क्या पूछा था। क्वेश्चन में पूछा था कि कौन सा एक्ट कर्मचारियों की सुरक्षा और स्वास्थ्य से जुड़ा हुआ नहीं है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C payment of bonus act 1965। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, A bill to repeal and replace the Foreign Exchange Regulation Act was introduced in the Lok Sabha. Lok Sabha में फेरा एक्ट को समाप्त करने के लिए एक बिल प्रस्तुत किया गया। वो कब प्रस्तुत किया गया? ऑप्शन दिए हैं ए बी सी डी, 4 अगस्त 1998, 4 अगस्त 1997, 16 अगस्त 1996 या 31 जुलाई 1996। तो स्टूडेंट ध्यान रखेंगे फेरा को समाप्त करने के लिए एक बिल प्रस्तुत किया गया था 4 अगस्त 1998 को और फेरा एक्ट लागू हुआ था 1973 में। और ये बिल जो आपका 4 अगस्त 1998 में, एक तो ये क्वेश्चन है कि किस तारीख को, इसी क्वेश्चन को दूसरे तरीके से पूछ सकता है किस बजट में दिया गया, तो ध्यान रखेंगे ये बजट सत्र था उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे, बजट उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे में फेरा एक्ट को समाप्त करने के लिए एक बिल प्रस्तुत किया गया था। इसके स्थान पर क्या आया था बेटा? FEMA act. FEMA received the assent of the president. President की स्वीकृति कब मिली फेमा एक्ट को लागू करने के लिए?
ऑप्शन ए उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे, बारह दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे, अठारह दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे या छब्बीस दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे। तो स्टूडेंट्स इस पर प्रेसिडेंट की एसेंट प्राप्त हुई थी उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को। और इससे संबंधित नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि FEMA become the act as on, ये एक्ट कब बना, कब से लागू हुआ फेमा एक्ट? तो स्टूडेंट्स ये लागू हुआ था एक जून दो हज़ार से। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा FEMA act two thousand contains in all. FEMA act two thousand में कुल कितने सेक्शंस हैं? 46 सेक्शन, 49, 47 या 50 सेक्शन? तो स्टूडेंट्स ध्यान रखेंगे फेमा एक्ट में कुल 46, सॉरी 49 सेक्शन है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। ध्यान रखेंगे कितने सेक्शन है फेमा एक्ट में, 49 है, जबकि इसके अंदर कुल मिलाकर सात चैप्टर हैं जो कि डिवाइडेड हैं 49 सेक्शन में, और इसमें से भी 12 सेक्शन ऑपरेशनल पार्ट से संबंधित हैं, जबकि others contraventions, penalties, appeals on enforcement directorate आदि से संबंधित है। और फेरा एक्ट में कुल इक्यासी सेक्शन थे। ध्यान रखेंगे फेमा एक्ट में जो कि अब लागू है, अभी वर्तमान में है, इसके अंदर 49 सेक्शन है और इसने रिप्लेस किया था फेरा एक्ट को, फेरा एक्ट उन्नीस सौ तिहत्तर को, उसके अंदर थे इक्यासी सेक्शंस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा main objective of FEMA. FEMA का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? फॉरेन एक्सचेंज को रेगुलेट करना, फॉरेन एक्सचेंज एक्टिविटी को रेगुलेट करना, या साथ ही साथ फॉरेन करेंसीज की खरीद और सेल को कंट्रोल करना, या ऑल the above या ऑल ऑफ देम, इन सभी को। तो स्टूडेंट्स ध्यान रखेंगे फेमा का मुख्य उद्देश्य ये सभी हैं, फॉरेन एक्सचेंज को रेगुलेट करना, फॉरेन एक्सचेंज एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करना, फॉरेन करेंसीज की खरीद फरोख्त को कंट्रोल करना। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है authorised person is authorised by which of authority of the authority to deal in foreign exchange. Foreign exchange को डील करने के लिए ऑथराइज्ड पर्सन किसके द्वारा ऑथराइज किया जाता है? यानी कि फॉरेन एक्सचेंज को डील करने के लिए किसी एक जो भी व्यक्ति को हम ऑथराइज्ड कर रहे हैं वो उसको ऑथराइजेशन का अधिकार किस अथॉरिटी के द्वारा दिया जाता है? तो अथॉरिटी के नाम दिए हुए हैं RBI, central government, state government या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो स्टूडेंट्स ध्यान रखेंगे, ऑथराइज्ड पर्सन को ऑथराइजेशन का अधिकार फॉरेन एक्सचेंज के लिए जो प्रदान किया जाता है वो आरबीआई के द्वारा दिया किया जाता है। तो ध्यान रखेंगे आरबीआई के अंडर में ये काम करते हैं। तो ये थे स्टूडेंट्स आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ, और यदि आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने अन्य मित्रों के साथ ज़रूर शेयर करें। और स्टूडेंट्स आप हमारे साथ हमारे व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक और टेलीग्राम ग्रुप में ऐड हों, वहाँ पे भी आपको अपडेट्स प्राप्त होंगे, नोट्स प्राप्त होंगे और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बुक में इन सभी के लिंक आपको दे दिए जाएंगे। विशेष तौर पर टेलीग्राम का लिंक और जो हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं जैसे कि ugcnet का एग्ज़ाम है, उनका पेपर वन और पेपर टू के भी हम अपडेट्स डालते हैं, तो उनके क्विज के लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे और हमारे चैनल द्वारा अपलोड किए गए अन्य वीडियो के भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप उनका भी बेनिफिट जरूर लें। Okay students, best of luck for your examination. Thank you for watching.